हाँ देखिए ganit kaksha 10 प्रश्नावली 15.1। तो इसका तीसरा और चौथा दोनों सवाल इसमें मैंने लिख दिए हैं। तो तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, इसमें लिखा है फुटबॉल के खेल को प्रारंभ करते समय यह निर्णय लेने के लिए कि कौन सी टीम पहले बॉल लेगी, इसके लिए सिक्का उछालना एक न्याय संगत विधि क्यों माना जाता है। सिक्का उछालना न्याय संगत विधि यानी कि सिक्का उछालना क्यों सही माना जाता है। देखिए सिक्का अगर उछालते हैं तो इसका जो उत्तर है, अगर आप सिक्का उछालते हैं तो सिक्का उछालेंगे तो या तो हेड आएगा या टेल आएगा, ठीक है, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, चित्त और पट, ठीक है। तो सिक्का उछालने में यहाँ पे क्या हो रहा है, एन एस बराबर, अगर इसके कुल परिणाम कितने हैं, दो ही तो हैं, और अगर हम कहते हैं किसी ने कहा कि हमें हेड चाहिए यानी चित्त चाहिए, तो हेड चाहिए तो क्या होगा, एन ई, एन ई क्या है, संभावित परिणाम जो आएंगे, अनुकूल परिणाम, वो कितने आएंगे, हेड तो अकेला ही है तो एक, तो प्रायिकता को बोलते हैं पी ई, पी ई बराबर क्या होता है, एन ई बटे एन एस, ठीक है। तो एन ई बटे एन एस यानी एक बटे एन ई का मान एक और एन एस का मान दो, एक बटे दो। इसी तरह अगर उसने कहा कि हमें टेल चाहिए तो भी एक बटे दो आएगा, यानी कि दोनों स्थितियों में क्या आ रहा है, यहाँ भी एक बटे दो, यहाँ भी एक बटे दो। तो इसीलिए इसको जो है न्याय संगत माना जाएगा, क्योंकि कोई यहाँ पे पक्षपात नहीं है, यानी कि ये कैसी घटना है, समसंभावी घटना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका जो कारण है वो यही है कि ये एक समसंभावी घटना है और जो है यहाँ पे प्रायिकता दोनों की बराबर आ रही है, ठीक है। तो ये जो है न्याय संगत माना जाएगा इसलिए। अब दूसरा है, इसमें से कौन सी घटना किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती। देखो प्रायिकता हो नहीं हो नहीं सकती, यहाँ नहीं लिखा है, तो कौन सी प्रायिकता नहीं हो सकती। तो प्रायिकता के बारे में हम जानते हैं पीई प्रायिकता, देखिए प्रायिकता बड़ी या बराबर होगी जीरो से और छोटी या बराबर होगी एक से, ठीक है। तो जीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है और इसके बीच में रहेगी प्रायिकता। तो यहाँ पे हम देखें दो बटे तीन को अगर तीन से इसको भाग दें तो यहाँ दशमलव लगाएंगे तब यहाँ जीरो बढ़ेगा, तीन छः अठारह, तो जीरो दशमलव छः, ये जीरो और वन के बीच में आ रहा है, तो ये तो प्रायिकता है। यहाँ पे हमें क्या बताना नहीं है। अब इसको चेक करेंगे तो इसमें देखो ये माइनस की जो वैल्यू है, माइनस का जो मान होता है वो जीरो से कम होता है। अगर हम इसमें देखिए जीरो वन टू थ्री इस तरह आगे बढ़ेंगे, यहाँ माइनस वन माइनस टू इस तरह यहाँ बढ़ेंगे, तो इधर की तरफ जब हम जाते हैं तो प्लस होता है, इधर की तरफ जब आते हैं तो माइनस। तो यहाँ जीरो से ये छोटी है माइनस में जो वैल्यू आएगी, तो ये जीरो से कम है, तो जीरो से तो कम नहीं होनी चाहिए, जीरो हो या जीरो से बड़ी हो वो चल जाएगी। तो इसका मतलब ये प्रायिकता नहीं है, तो आंसर तो हमें यही मिल गया। अब इसको देखें तो जो प्रायिकता है पंद्रह परसेंट का क्या होता है, देखिए इसको वैसे ही देख लेते हैं, आंसर तो मिल गया हमें। परसेंट हटाएंगे तो अपॉन हंड्रेड लिखेंगे, हंड्रेड लिखेंगे तो ये इसको दो जीरो यहाँ से हटाएंगे तो जीरो पॉइंट फिफ्टीन लिखेंगे, तो ये भी जीरो और वन के बीच में है, तो ये प्रायिकता है, और ये तो दिख ही रहा है जीरो और वन के बीच में जीरो पॉइंट सेवन, तो आंसर क्या आ जाएगा इसका बी, ठीक है।